नमस्कार दोस्तों स्वागत है अपने चैनल लेक और आज में लेकर काई हूँ आपके लेट चंकी फंकी से कलर वाला बहुत है राफ और और हाई रेंज देने वाला कमाल का इलेक्रिक स्कूटर इसका नाम है जी लियो ग्रेशी आई नभी आप देख रहे हैं अपने सामने इ लेकिन इस पर जिस तरी किसी ग्राफिक्स इस्तुमाल के आजाना है तो वह इस इलेक्रिक स्कूटर को काफी ज़्यादा खास बना देता है और बात करें पर बात करें बहुत ही ज्यादा खांद के सिर्फ सुरू हो जाती है इसकी प्राइजिंग अराउंड थावजन है बहुत ही बड़ा वील बेस नहीं है एक साइस का इलेक्रिक स्कूटर है लेकिन यह की रेंज कमाल देता है और आपके प्राइस काफी जादा कम रहते हैं आप इंडिया के किसी भी स्टेट किसी भी सिटी किसी भी रीजन से हैं तो आपके लिए जरूर अवेलेबल रहने वा इसलिए वीडियो का पूरा देखा करो मैं या तो लास्ट में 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 अफिर स्टार्टिंग में भी कभी कब इस तरीके की इन्फोर्मेशन सारी एड़न कर देता हूं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं ग्रेसिया इलेक्रिक स्कूटर के बारे म देम्स बगरा हैं काफी शार्प सा इसका यह एड़ बनाया गया है दो साल की वारण्टी मिलकिया आपको मोर्टर कंट्रोलर और इसके फ्रेम पर तो उसकी ब्रेंडिंग यहां पर की गई है बगी यहें इसके डियारल साइड में और नीचे की तरफ यह भी इसके डियारल क भाएं पार रेसिंग की निन का लोगो हुप मिल जाता है आपके सामझे कि कैसे क्माल के इस्तिमाल किये गए है नीचे की तरफ ये और hon है फोड़ी ग्रेंट कर फिनीश तो बड़ा अच्छा सा color combination इस्तेमाल किया गया, overall खेल भी रहा है स्कूटर पर, नीचे के तरफ देखेंगे, टैलिस्कोपिक फॉक्स सस्पेंसंस हैं, और C8 के ट्यूबलेश टायर, जिनका size रहने वाला 90 by 90 का, 12 inches के aluminum alloy, और फ्रेंट में ब्रेकिंग सिस्टम दिया गया है, इस ब्रेक के साथ में, इस साइड से देख लीजिए, aluminum alloy का look कितना ज्यादा कम आलगा हैं पर रहता है, बागी side profile में भी काफी ज्यादा यह देखें, फ्रेंब में काफी ज्यादा अच्छे अच्छे से design का इस्टमाल किया गया है, जीलो की branding, future is electric, इसकी कर्स का काफी भर पूर इस्टमाल किया गया है, एक बार बात कर लेते हैं, इसके indicator और इसके headlamps के बारे में, तो headlamps भी देख लीजिए, यह भी अगेन आपको LED में ही दोनों side में देखने के लिए मिलने वाले हैं, काफी अच्छी looking यह भी provide करते हैं, बात करें, turn indicators कहा हैं तो वो देख लीजिए, यहां उपर की तरफ डियारल के नीशे ही LED turn indicators है, यहां पर और बहुत अच्छी looking प्रोवाइड करते हैं, जब यह blink करते हैं, सिलाल कर देते हैं, इन्हें बंद, साउंड ए करते हैं, बाकि इस electric scooter के साथ मैं आपको cruise control भी देखने के लिए मिलते हैं, तो एक बार उसका नमूना मैं आपको जरूर एक बार दिखाना चाहूँगा, तो यहां पर मैं आगया हूँ, और यह पार्क मोड से मुझे अगर इसे अठाना तो इसे प्रेस करूँ मैं ब्रेक को, और यह आगया जी, driving mode में, अब मैंने इसे राइड किया, यह मैं आगया, बीज की स्पीड पर, ओके सॉरी अभी वर्क नहीं कर रहा, बदानी क्रूस कंट्रोल, साइनों ने बंद किया हुआ, क्योंकि यहां पर खड़ा है, बगी क्रूस कंट्रोल के लिए हाँ पर बटन है, और हैड्लम के कंट्रोल यहां पर दिये गए हैं, इधर है, इसका, इस mode चेंज करने के लिए बटन, तीन mode मिलते हैं, 123 तो वह आप यहां से चेंज कर सकते हैं, 123 नीचे है reverse mode में लगाने के लिए एक switch, तो एक बड़ मैं आपको टॉप स्पीड वगएरा दिखा देता हूं, 1 mode में कितनी है, 1 mode में 25 की है, 2nd में 25 की है, और 3rd में 25 की है, जबकि speed हर mode में बढ़ रही है, मैं आपको पहले बता है कि यह तरीका होता, registration वगएरा बचाने का RTO से, अपने scooter का, तो इसमें speed तो आपको 40 से 45 km per hour के मिलते हैं, लेकिन में 25 की ही show करेगा, जिससे आपको नहीं क डर के, बाकि side में पूरी तरीके से black finish में आपर दिये गए, handles पर देखेंगे तो कितनी अच्छी सी finish का यहाँ पर इसमाल किया गया है, बाकि brakes वगएरा, seat को open करना है, इस तरीके से हो जाती है, seat open, छोटे से size की seat है, यहाँ पर यह है, इसका charger, यह इसमें kit वगएरा और फस यहाँ से cut होने पर सभी चीजे बंद हो जाती है, seat को कर देते है, बंद, छोटे size की seat है, compact size का electric scooter है, यहाँ पर दिया गया है, इसका latest footrest और यह है, इसका प्लियन passenger footrest, अब एक बार आपको key भी दिखा देता हूं, वीगल अभी जैसे कि आप देखने की off है, और यह है, जील scooter हो गया, on, off करना है, कोई दिख्केत नहीं है, इस तरीके से यह वर्क करता है, पूरी तरीके से, काफी अच्छा है, एक बार on कर लेते हैं, rear tail lamps, और indicator के setup को, तो यहाँ पर तो जगा यह थोड़ी सी कम है, लेकिन देख लिजए है, हैलोजन इंडिकेटर है, यहाँ पर chrome finish इस वगरा का इस्तमाल है, ऐसे लगता है, बलफ वगरा और भी दिएगा है, लेकिन एक ही दिएगा, हैलोजन में, मिलेंगे, पीचे की तरफ थोड़ा साइग्राइब बैक सपोर्ट आप इसे कुछ भी जोचा है, और बंद कर देते हैं, और का कुछ है, यहाँ पर नीचे का होगा, जी, नैंटी भाई हंड्रेट का है, तो थोड़ा बढ़ा दिया गया, कैन इंचिस का साइज है, मोटर का, और बाकी क्या कुछ है, मोटर की पावर, बार सवाट की मोटर यहाँ पर रहने वाली है, सिंगल चार्ज में रेंज आपको भही मिलती है, यहाँ पर यहाँ पर सो कर देता है, बाकी बात कर लेते हैं अब एक बाल, इसकी प्राइस क्या है, कितने मोटल में अवेलेबल होने वाला है, देखिए कई प्रोडक्ट है, यह स्कूटर है, यह स्कूटर है, सारे स्कूटर है, बाकी जो लुकिंग के उपर बात है, कौन सी लुकिंग सबसे बीस लुक्र और को मिलता है फॉर्टी एट वर्ट और शुर्टी एंप्र आवर और उसवाले शुटरगा आप लेते हैं तो इसमें आपको पढ़ती है और अगर बेस को लेते हैं वहाँ पर पढ़ती है थाटी से थाटी टू थाउजन रूपीज बेस वेरेंट में आपको रेंजे प्रोवाइड करेगा अराउंड सैवेंटी से एटी किलो मिटर्स की सिंगल चार्ज में और टॉपन वेरेंट में सिंगल चार्ज में प्रोवाइड करेगा स्कूटर को बाय करना कोई भी परिशानी नहीं है आपको जाना होगा जीरियो के ओफिशल वैपसाइट जो कि यहां पर यह रही डवल डॉट जी लिए डॉट कॉम इस तरीके से लेकर गुमना फिर आप भी जैसे जा रहे हैं गाने चलाते हैं काई मैं म्यूजिक सिस्टम भी इस नहीं है मुझीक सिस्टम लेकिन सिस्टम में और आपको मुझीक सिस्टम मिल जाएगा बागी यह इसकूटर क्लाब का लाइक और कमेंट करके जरूर बताएगा इस तरह इंट्रस्टिंग वीडिओ के लिए चैनल को सब्स्क् प्रेस कर दें बैल आइगन को